हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, आज फिर मैं आपके सामनी हुई ओटोकेट की एक न्यू ट्रिक के साथ, ट्रिक क्या है पहले वो दिखा देता हूँ, यूज कैसे करना उसके बाद वो बताता हूँ अभी आप देख रहे होगे, यहाँ पे एक मेरा प्लैन और मल्टिपल लेयर्स में वो बना हुआ है, तो साइड में लेयर्स की ओपन है सारी चीज़े, अब अगर मैं जिस जिस लेयर पे क्लिक करूँगा, जिस जिस लेयर को पर्टिकुलर में देखना चाहता हूँ, उस पर क माल लो, अभी तक तो हम क्या कर रहे थे, कि माल लो मेरे को पर्टिकुलर एक लेयर को देखना है, बाकि सारी लेयर को ओफ करना है, तो मैं यहाँ पे लेयर प्रोपर्टि में जाता था, जिस लेयर को मेरे को ओफ करना है, मेरे को वो लेयर ओफ करनी है, इस तरीके से, और isolate करने के लिए मैं एक और option यहाँ पर use कर सकता था, जो यहाँ पर second है, isolate layer, आप click करें, मालो आप text वाली layer को isolate करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इसको select करें और enter करें, तो यह वाली layer आपकी isolate हो गई, और बाकी सब layer जितनी भी है वो आपकी off हो गई, सिर्फ यह आपकी on होना है, तो इसको करने में फिर बाकी सारी चीज़े दुबारा से on करो, सबी चीज़े देखने के लिए, तो यह काफी hectic हो जाता है, तो इसका एक simple से way है, जो आप use कर सकते हो, उसके लिए आप press करो, layer walk, shortcut है, layer walk, और enter करें, तो आपके पास layer walk के नाम से dialogue box open हो जाएगा, ज यो जो layer आपको देखने हैं, मालनो में only wall देखने हैं, तो only wall पे click करें, तो complete wall दिखेगी, window पे click करोगो, then window दिखेगा, door पे click करोगो, then door दिखेगा, dimension पे click करोगो, then only dimension दिखेगी, तो ऐसे करके, आप अपनी layers को इस तरीके से देख सकते हैं, कि किस layer में मेरी क्या-क्या items है वो आप यहाँ से कर सकते हैं. तो उसके साथ साथ आप और क्या-क्या कर सकते हो, माल लो कोई layer यहाँ पे खाली है, और मेरे को यह delete करनी है, तो नीचे एक option आथा, pearls का, तो आप pearls करेंगे, तो वो layer वहाँ से delete हो जाएगी. यह भी कर सकते हैं, आप ये भी कर सकते हैं कि particular layer को आप click करके, आप मालनों मेरे पास यहाँ पे 20-25 layer है, मेरे को particular एक layer देखनी है कि इस layer को ही मैं देखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ से select भी कर सकता हूँ, आप select object पे click करें, और जिस भी layer को देखना आप उस पे click करके enter करें, तो उसी layer को यहाँ यहाँ पे highlight करेंगा और उसी layer को यहाँ यहाँ पे दिखाई देगी, clear? तो आप यह कर सकते हो, और उसके बाद एक और option है, restore on exit, कि अभी आपने, अगर आप मालनों आप यह करते हो, कि मालनों मैं यहाँ पे wall देख रहा हूँ, और अगर मैं close करता हूँ, तो वह restore कर देगा पहले से जो पहले से था, clear? बट, अगर आप restore नहीं करते हो, और आपने wall पे click किया, और आप close कर देते हो, तो वह क्या करेगा? सिर्फ wall की layer को वहाँ पे isolate करेगा, और बाकि सारी layer को यहाँ पे off कर देगा, clear? तो इसके लिए आप, आपके उपर है कि आप इसको restore करना चाहत हो, मेरा suggestion यही है, कि आप restore on exit करें, तो जाके क्या होगा, कि बाद में वैसे ही आपको मिलेगा, जैसे आपने देखा था, बार बार आपको यह नहीं करना पड़ेगा, कि यहाँ पे जाके दुबारा से आपको सारी layers को यहाँ से on करना पड़े, तो यह आपकी एक command बहुत ज पिए वा देखा जोचे कर दो जाएपन हे जाएट करें जहलिए है।